वैसे तो दुनिया में हर साल वाइन फेस्टिवल बड़े ही धुमधाम से मनाया जाता है नागपुर शहर में भी धुमधाम से वाइन फेस्टिवल मनानी की परंपरा वाइन कलब ने डाली है और इस साल भी वाइन फेस्टिवल जो है नागपूर वाइन कलब दोरा आठफा वाइन फेस्टिवल जो मनाया जा रहा है तो हम फिलाल बहार खेड़े हैं तो चलिए देखते हैं कि यह साल के वाइन फेस्टिवल में ऐसा क्या खास है चलिए मेरे साथ और एंजोई करते हैं नागपूर का और इन सिटी का वाइन फूर फेस्टिवल तो चलिए तो हम एंटर हो चुके हैं वाइन फेस्टिवल में आपने देखा किस तरह से प्रिकॉशन्स ली जा रही है स्क्रिनिंग हो रही है सैनिटाइजर दिया जा रहा है अब देखते हैं कि अंदर का महोल किस तरह से बना हुआ है धीमी धीमी म्यूजिक जो है हमें सुनाई दे रही है यहाँ अब देख पा रहे हो कि अलग-अलग वाइनरी की कमपनी जो है आई है नौ प्रकार की यहाँ पर वाइनरी कमपनी आई है साथ हिसार फूर स्टाल भी हमें दिखाए दे रहे और लोग भी हमें यहाँ एंजॉई करते हुए दिखाए दे रहे काफी दिनों के बाद जो है इस फेस्टिवल का मजार लेने कार। नाकपूर वासियों को जो है एक मज़ा लेने का एक जो चांस मिला है तो आप देख पा रहे हो कि धीमी धीमी संगीत भी यहाँ पर सुनाई दे रही है तो चलिए हम जाते हैं एक वाइन स्टॉल पर और देखते हैं कि क्या खास है इस बार इस वाइन फेस्टिवल में चलिए झाल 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 तो सबसे पहले हम आये सुला वाइन जो है सबसे फेमस सुला है सबको पता है कि सुला वाइन क्या है हम जानते हैं कि सुला जो है यह वाइन बहुत ही फेमस है हरकोई सुला को पहचानता है क्या बताओगे यह वाइन फेस्टिवल में आप आए हो किस तरह की वाइन जो है न रीडिंग वाइन कंपनी बेसिकली और हमारे पास नागपूर वाइन फेस्टिवल में हम यह 8 कॉंसेक्टिव यह से जहांके हम लोग पार्डिसेपेशन करते हैं और हमारी जो वाइन्स है वो प्रीमियम कॉलिटी वाइन्स हम लोगों यहां पर आज लाये हैं जैसे कि स्पार प्लस थाउजन रूपीज के प्लस भी हमारे पास वाइन्स है अब जैसे कि देख सकते हैं यह स्पार्कलिंग में हम लोग सेको रोज हम लोग टीस करा रहे हैं तो डिस इस स्पार्कलिंग रोजे वाइन उसके अलावा वाइट और रेड वाइट में शन्यन ब्लॉ रिजर् यहां बताओगे हर साल जो है आपके जो है यहां पर काउंटर लगता है वाइन पेस्टिवल में इस बार भी आप क्या नया लेकर आए हो और नापूर वासी होगी यहां से लोगों को वाइन के बारे में बताया जा सकता है कि वाइन पीने से आपको क्या बैनेफिट्स है और जनरली वाइन के बारे में अवेर्नेस नहीं है तो इस बार भी यहां से एक लोगों एक मैसेज जाता है कि वाइन पीने से हमारे लिए कितना अच्छा है यह मैसे तो वाइन से हैं, रियो श्ट्रॉंग, इस अच्छा लोगों को फ्लेवर देता है, साथ में हमारे पास कासा ब्लैंका है, अंत्रा है, फिजानो है, इस टाइप अफ वाइन है, तो बहुत सारी वेराइटी है हमारे पास, तो लोगों को बहुत पसंद आता है यहाँ और हम लो हमारी जो वाइनरी है वो नासिक में है, हमारे तीन चार ब्रैंड्स है, सिरक ताउजन, सिरक सिलेक्ट, जो एकदम यंग, वाइबरेंट वाइन्स है, जो कॉक्टेल में बहुत अच्छी तरह ब्लेंड होते हैं, फिर हमारा एक मिच सेगमेंट है, जो विंस रेड, जो है य ज़िस अदर अध ब्रैंड नेम दिसाल वाइन कलेक्टिन, उसमें हमारा जो वाइबरेंड है वो शेनन बलाँ है, और जो हमारा रेड है वो है शिरस और सांगोवेजे, और यहां के खासियत यह है, जैसे के हमने सिरक के बार में कहा जो बहुत यंग, वाइबरें, यह संजोवेजे और यहां आप यहां आप यहां नागपूर वाइन क्लब को धन्यवाद देना चाहूंगा कि वो इस तरह का ओकेजन अरेंज करके नागपूरियन पब्लिक को एक अच्छी सी चीज एक अच्छा सा माहोल दे रहे है जहां तक कि यहां के वाइन का सवाल है मैंने आभी तक तीन प्रकार की वाइन टेस्ट कर चुका हूं और मैं प्रावड फिल कर रहा हूं कि वो वाइन महाराष्ट में बनी हुई है और मैं भी एक महाराष्टी है हूं इसलिए मैं नागपूर वाइन क्लब को धन्यवाद देना चाहूंगा और आपके चैनल को भी धन्यवाद देने चाहूंगा धन्यवाद हमारे साथ जो है आज के जो यह वाइन फेस्टिवल इसके खास गेस यहां पर लोग भी एक बहुती उनीक चीज है क्योंकि मैंने देखा यंग जनरेशन काफी आने लग गई है भी वाइन टेस्ट करने के लिए और ओपन ली इस अब शुरू है कि there is nothing wrong with wine, it's not alcohol, everyone can enjoy it, we are enjoying it what do you want to ask? wine is good for health, यह तो सबको पता है और शायद आज के जनरेशन को और ज्यादा पता है इसलिए आज फूट फॉट पॉल ज्यादा करके new generation का ही है, thank you और भी नागपूर वासी हमारे साथ है, जानते हैं उनसे कि क्या बता होगे wine festival के बारे में नागपूर में इसलिए यह वाइन फेस्टिवल नागपूर वाइन क्लब के बारे आजिक किया जाता है, बहुत सालोबाद मतलब एक साल गुजर गया है कोवीड के वज़े से फिछले साल जो है वाइन फेस्टिवल नहीं हुआ इस साल हो रहा है, क्या बता होगे, क्या खास लगा इस बार नागपूर से नहीं है, मैं बेसिकली, मैं गोवा से हूँ और यह राजस्तान से है, so like we were very much surprised कि नागपूर में भी ऐसे कुछ होता है, क्योंकि हम लास्ट एक साल से है हमने ऐसे कुछ देगा नहीं था, so this is a very good thing that you people are organizing, or I know like COVID and all, वो सब है, but this kind of social environment, social gatherings are very much needed, Yes, it should happen, otherwise क्या होता है कि, you, for us क्या हुआ कि हम लोग जब आये, COVID था, कुछ मिल नहीं था, कुछ नहीं था, कुछ नहीं था, तो लग रहा था, कहां आगए हम लोग, but now we feel कि, नागपूर में भी कुछ होता है, तो चलो, gathering है, आप चल करने के लिए कहीं जा सकते हो, तो वो सा कि, मतलब कॉमन चीज हो चुके है, ये वाइन फेस्टिबल जो है, ये वाइन और जिस तरसे ये माहोल है, तो क्या बता होगे, नागपूर में ऐसा देखने मिला है, नागपूर औरन सिटी के नाम से आप जानते होंगे, लेकिन अब अलग पहचान भी आपने देखी होंग तो बाइन तरसी होता है, तो में dei सम फेमी में फेमात थेसि जासा भी द अब लंट ऐखायाख सैज एंटी के वहां के नागे उत्सजा के ये रहुबग बपसंदेहिए अपने को तो शांट है, पूलिए कर देखी होंगे हैं पने के वखंगे तो ऑल लुचा है। आप ए पर भी खोते हो तरह से शाम होगा उसकता कि क्राउड और बड़ जाएगा ओर लोग एंगे और मजा आएगा जो कि अगर बोलें तो इच से अफ लेक्स एंड है अगर पर अगर जो है यहां पर एक और अगर अगर नापूर वाइन कलब द्वारा आग्वा जो है पूर एंड वाइन फेस्टिबल जो है यहां पर आईजीत किया गया हमारे साथ है इपक घनुजा जी जो कि डिडरेक्टर है नाकबूर वाइन क्लब के सर तर्क्या बताओगे इतना अच्छा जो है आप यहiger साल आजीन किया जाता है नाकबूर वाइन फ sitting किया बताओ गया was pasta क्रशला साल था ताप तो इतने बड़े पैमाने पर यह अट नहीं हो पाया था इस साल जो है यह यह पिस्तिवाल आचन किया गया है क्या बताओ गया इस बार के फिस्टिवल के बार है हम लोगों ने इसको इनाउग्रेशन किया है और कोविट गाइडलाइन के तहद धायन रखते वे फिर भी हम लोगों ने बहुत ख्याल रखा है इसका और वी आर गेटिंग गूड पीपल ऑफ नंबर येर पीपल आर एंजोईंग दा फेस्टिवल पीपल आर मेरी मेकिंग ड के वाइन फेस्टिवल के बारे में कोलना का साया भी है और ये वाइन फेस्टिवल भी आयोजी किया गया है इसमें सारे लोग हमें दिखाए दे रहे है प्रिकॉशन ली जा रही है और ये वाइन फेस्टिवल है नाकपुर में क्या बतायों और नाकपुर की थेंडी भी है देखिए लगबख दो साल के बाद ये पैंड़ामिक सीचुएशन से हम लोग थोड़े सबर रहे हैं और क्यूंकि हम सबर रहे हैं, at the same time there is a threat of another variant of COVID तो हम लोगो ने पूरी प्रिकॉशन लिये, फेस्टिवल में हाइलाइट किया उसको we have caution all the visitors that they should follow all the norms of COVID and protect themselves from infection तो लोग वो फॉलो कर रहे हैं और हम scrutinize कर रहे हैं और how can you stop people enjoying, वो तो हग बनता है उनका, तो यह ऐसे फूर वाइन फेस्टिवल है, तो लोग अच्छी तादाद में आये हैं और वो enjoy भी कर रहे हैं और इसके पहले भी हम लोगों ने साथ वाइन फेस्टिवल दो हजार तू तू तादाद थरटीन से हम लोग आयो जी किये जा रहे हैं यह 8th event है, 8th edition है, तो जिसको अच्छा लोगों ने पसंद किया है और अच्छा response दिया है, शुक्रिया इसके आपने देखा, आपने भी enjoy किया होगा कि नापूर का wine and food festival जो है, यह सिर्फ किसी एक के लिए नहीं है, पूरे family के लिए wine and food festival है, यह इसकी खासियत है, साथ ही साथ nine wineries company यहां आई है, तो आज का दीन तो गुजर चुका है, दोस्तों कल का दीन जो है वो बाकी है, आ आप आकर इसका लुफ उठा सकते हो, तो आए नापूर wine club द्वारा आए जित, wine and food festival में, आपने तो देखा किस तरह से यहां पे लोग जो है enjoy कर रहे है, क्या मेरा परसे माइकल रामपूरी के साथ, मैंक्षिती जादेश मुख भी सियन देउज नापूर झाल